Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे Chana Dal Namkeen. आप देख ही रहे हैं कितनी क्रिस्पी बनी है और ये क्रिस्पी होने के साथ साथ बहुत स्पाइसी भी है। इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसको हम एक बार बनाकर महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए फिर देख लेते हैं। इसके लिए लिए मैंने चने की दाल और इसको हमने रात भर पानी में भिगोकर रख दिया था। दाल अच्छे से फूल गई है। अब हम इसको धो लेते हैं। इस दाल को हमें कम से कम आठ दस घंटे के लिए ज़रूर भिगोना है, जिससे अच्छे से फूल जाए। मैंने इसको दो से तीन बार धो लिया है और दाल अच्छे से साफ़ हो गई है। अब इसको एक छलनी में निकाल लेते हैं और इसको पाँच मिनट के लिए रख देंगे, जिससे इसमें जो पानी है सारा पानी निकल जाए। अब हम एक किचन टॉवल लेंगे और इस दाल को इस पर फैला लेते हैं। हमें दाल को सुखाना है। इसको इस तरह से फैला लेते हैं और इसको पंखे के नीचे आधा घंटे के लिए रख देंगे। दाल को धूप में बिल्कुल भी नहीं सुखाना है। अगर आप चाहे इसको किचन टॉवल की सहायता से पहुँच सकते हैं। आधा घंटा हो गया है। आप देख सकते हैं दाल अच्छे से सूख गई है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। इधर हमने तेल गरम होना रख दिया है। तेल अच्छे से गरम हो गया है और हमें इसके लिए अच्छा गरम तेल ही चाहिए। अब एक छलनी लेंगे और कुछ दाल इस छलनी में डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए, तेल में डिप करेंगे, कुछ इस तरह से फ्राई करना है। इसको फ्राई होने में पाँच से छः मिनट लगेंगे। एक बार इसको चला लेते हैं, जिससे हमारी दाल अच्छे से फ्राई हो जाए। दाल हल्की सी ब्राउन हो गई है।
और क्रिस्पी भी आप देख सकते हैं। अब हम इसको टिश्यू पेपर पर निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम अपनी सारी दाल को फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसको तेल में डालकर भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन ऐसे बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो जाती है। ये देखिए, हमने पूरी दाल को फ्राई कर लिया है और ये बहुत अच्छे से हुई है। इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं है, आप देख सकते हैं। अब इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसमें डालेंगे कुछ मसाले। मसालों में मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच Chaat Masala, काला नमक, सादा नमक और Amchur Powder लिया है। इन सबको दाल में डाल लेते हैं। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं और इनको मिला लेंगे। ये देखिए, हमारी चना दाल बनकर तैयार है। इसको हम ऐसे बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें, जिससे मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आ सकूँ। फिर मिलते हैं किसी नई डिश के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।